Students welcome to my channel mathematics studies. आज हम B A B S C six semester की बुक डायनामिक्स के चैप्टर नंबर फाइव के एक्सरसाइज फाइव पॉइंट थ्री का lecture नंबर फोर्थ देखेंगे। देखो एग्जाम्पल नंबर फोर्थ पे आए हुए हैं हम। क्या है सबसे पहले तो जो एटवुड मशीन का कंसेप्ट है वो आर्टिकल फर्स्ट जो lecture वन में कराया था उससे ही मतलब उस तरीके से ही करने हैं क्वेश्चंस, ठीक है। तो अब देखते हैं हमारा क्या रहेगा कि बोल रखा है क्वेश्चन के अंदर masses P and Q in an Atwood machine to move from rest to any distance x. Masses हैं हमारे पास पी और क्यू एटवुड मशीन में, वो are allowed to move from rest to any distance x. उनको हमने अलो किया है कि वो रेस्ट से किसी डिस्टेंस एक्स पे मूव कर जाएं, ठीक है। एटवुड मशीन के अंदर हमारे पास दो मासेस हैं, एक मास है पी और एक क्यू मास है, ठीक है। वो हमारे रेस्ट से शुरू होते हैं। रेस्ट से इसका मतलब एक तरीके से जो इनिशियल वेलोसिटी उन्होंने क्या बोल दी, you zero बोल दी, और डिस्टेंस एक्स तक जाते हैं, मतलब जो एस की वैल्यू है वो एक्स बोल दी, ठीक है। इतना हो गया कि मासेस पी और क्यू हैं एटवुड मशीन के अंदर, वो अलो किए गए हैं to move from rest to any distance x. If अगर मेरा mass P greater than Q है, ठीक है, then show that the mass which must suddenly be removed from P at the end of distance x so that the motion in the same sense may continue a further distance nx. अगर हम P के अंदर से कोई मास रिमूव कर दें, ठीक है, और उस टाइम फिर क्या बोल रखा है, सो that इस तरीके से कि जो मोशन है सेम सेंस में कंटिन्यू रहे, जब हमारा उस टाइम पे जो डिस्टेंस है वो कितना होगा, एन एक्स होगा, तो जो हमारा मास जितना रिमूव किया है वो इतनी वैल्यू होगी। क्या बोला इन्होंने कि सबसे पहले हमारे पास मास दो थे, पी और क्यू, एटवुड मशीन के अंदर, जो कि स्टार्टिंग में रेस्ट से आई हैं, मतलब you zero है और एक्स डिस्टेंस तक हैं। अगर हमने पी के अंदर से कुछ मास रिमूव कर दिया कि जो मोशन है वो उस तरीके से ही रहेगा और जो डिस्टेंस है वो एन एक्स होगा, तो ये बोल रखा है कि जो मास हमने रिमूव किया है ना वो मास इसके इक्वल होगा जब वो एन एक्स डिस्टेंस मूव कर रहा है, ठीक है। तो हमें जैसे हम वैल्यू निकालेंगे तो वहाँ से जो हम मास निकालेंगे, जो पी में से रिमूव किया हुआ मास है वो मास की वैल्यू ये आएगी, इन्होंने ये बोल रखा है, ये हमें प्रूफ करके दिखाना है, ठीक है। तो पहले हम इतना क्वेश्चन की बात करते हैं कि पी और क्यू हमारे पास मासिस हैं एटवुड मशीन के, रेस्ट से हैं डिस्टेंस एक्स पे। तो अब पी और क्यू हमारे पास मासिस हैं तो हम कोई एफ एक्सेलरेशन मान लेते हैं, एफ बी एक्सेलरेशन जब मास पी और क्यू है तो फॉर्मूला क्या होगा, क्योंकि पी ग्रेटर देन क्यू है तो यहाँ पे हमारा फॉर्मूला वही आर्टिकल फर्स्ट वाला P minus Q upon P plus Q into में जी, ठीक है। ये वाली वैल्यू आ गई। उसके बाद फिर हमें यहाँ पे जैसे हम फाइनल वेलोसिटी वी और निकाल लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमें यू भी दे रखा है, डिस्टेंस भी दे रखा है, तो इसके हिसाब से हम वी निकाल सकते हैं। फॉर्मूला होता है हमारे पास V square minus U square equal to two F S. अब यू तो ज़ीरो है तो ये तो ख़त्म, V square equal to two F X की वैल्यू, एस की वैल्यू कितनी है, एक्स है, तो यहाँ पे एक्स आ गया, ठीक है। उसके बाद बोल रखा है कि जब मास हमने रिमूव किया पी के अंदर से तो जो वो मास है वो हमने मान लिया let M be the mass जो कि हमने रिमूव किया है पी के अंदर से। तो जो अब हमारी वैल्यू होगी वो कितनी होगी? पी माइनस एम अब उसमें से कम कर दिया तो यहाँ पे क्या होगा? जैसे पहले पी ग्रेटर देन क्यू था, अब Q greater than P minus M हो जाएगा, क्योंकि एम उसमें से मास सब्ट्रैक्ट कर दिया है कुछ तो वैल्यू ये हो जाएगी। ठीक है, अब हमारे पास जो एक्सेलरेशन होगी वो अलग होगी, क्योंकि मास रिमूव कर दिया ना तो एक्सेलरेशन अलग होगी, वो एक्सेलरेशन हमने मान ली एफ़ वन अगर एफ़ वन एक्सेलरेशन मान लिया, अब हमारे पास दो नए मास हैं, जैसे पहले पी और क्यू थे, अब हमारे पास क्या है पी माइनस एम और क्यू है, ठीक है, जहाँ पे क्यू की वैल्यू ग्रेटर है तो इसमें से ये वैल्यू वैल्यू माइनस होंगे तो Q minus P minus M upon Q plus P minus M into में जी हो जाएगा। अब ये नेक्स्ट केस की बात है, इतना केस हमारा फ़र्स्ट लगा लो एक तरीके से, जब पी और क्यू मास था और हमारी एक्सेलरेशन एफ़ थी, वहाँ से हमने वैल्यू निकाल ली। अब जब मास रिमूव कर दिया गया है तब ये वैल्यू आई है हमारी इस तरीके से, ये आ गई हमारी एक्सेलरेशन। ठीक है, अब पी क्यू वाली टर्म्स इकट्ठी कर लें, एक बार के लिए माइनस अंदर लेके जाओ, minus minus plus Q plus P minus M G. अब यहाँ पे minus of P minus Q plus में एम इंटू जी अपॉन में पी प्लस क्यू माइनस में एम, तो ये हमारा क्या आ गया जैसे एक्सेलरेशन एफ वन। ठीक है, अब पिछले जो पार्ट था उसके अंदर जो हमारा डिस्टेंस था वो एक्स था, अब यहाँ पे जो डिस्टेंस है वो कितना है, एन एक्स है। ठीक है, स्टार्ट तो वही रेस्ट से ही हुआ है, तो हमारा फॉर्मूला क्या हो जाएगा, V square minus of U square equal to two F F one X. ठीक है, तो V square minus of U square तो ज़ीरो ही हो गया वो, तो two of F one S की वैल्यू कितनी होगी यहाँ पे एन एक्स, तो ये वैल्यू होगी। अब ये भी we square की वैल्यू है, ये भी we square की वैल्यू, इन दोनों को इक्वेट कर सकते हैं, तो इक्वेट करेंगे तो टू ऑफ एफ एक्स या फिर बोल दो we square की वैल्यू यहाँ से पुट कर दी तो two F one N X हो गया। टू से टू कैंसिल, एक्स से एक्स कैंसिल, तो F equal to F one N आ गया। ठीक है, यहाँ पे हम एफ की वैल्यू भी पुट कर देंगे, एफ वन की वैल्यू भी पुट कर देंगे, तो एफ की वैल्यू ऊपर से यहाँ पे पुट कर दो, P minus Q upon P plus Q into में जी, और एफ वन की वैल्यू हमारे यहाँ पे है minus of P minus Q plus में M upon P plus Q minus में एम इंटू में जी और इंटू में क्या है हमारा एन भी है। ये टर्म आ गई। उसके बाद हम क्या करेंगे, जी से जी कैंसिल कर देंगे, एम की वैल्यू निकालें क्योंकि मास ही बोल रखा था ना कि मास उतना होगा, वो हमें प्रूव करना है, तो मास की वैल्यू निकालें, सिंपल सॉल्व कर दो। अब जैसे A minus B A plus B क्या था, A square minus B square, तो पी माइनस क्यू और पी प्लस क्यू क्या हो जाएगा, P square minus of Q square. Also M की भी मल्टीप्लाई करेंगे तो एम इंटू में P minus Q equals to similar यहाँ पे तो minus of P square minus of Q square into में एन।
एंड ये वाली मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस में एम इंटू में पी प्लस क्यू, क्योंकि अब हमें तो किसकी वैल्यू निकालनी है, एम की वैल्यू निकालना तो एम वाली टर्म्स इकट्ठी और बाकी टर्म्स इकट्ठी, तो P square minus of Q square, ये टर्म इधर आएगी तो प्लस में N into P square minus of Q square हो जाएगा, ये M into P plus Q, ठीक है, यहाँ पे साथ में एन भी आएगा, ठीक है, तो M N into P plus Q, इधर आ जाओ एम पी माइनस क्यू, ठीक है, एम हमें इकट्ठा, मतलब एम की वैल्यू निकालनी तो कॉमन ले लेते हैं, यहाँ पे एम आ गया, ठीक है, ये वाली टर्म में से वन प्लस एन हो गया इस तरीके से, और P square minus of Q square, ये वाली टर्म वैसे तो इसके बाएं में चली जाएगी, लेकिन जो प्रूफ करना है ना वो इस तरीके से पी कॉमन क्यू कॉमन, तो यहाँ से पी कॉमन ले लें तो N plus one into P हो जाएगा, प्लस में N minus one into Q हो जाएगा, इंटू में एम हो जाएगा, और one plus N into P square minus of Q square. अब जो ये टर्म है वो इसके बाएं में ले आएंगे तो क्या हो जाएगा, N minus one into P plus N minus one into Q equals to mass, और यही हमें क्या करना था इस क्वेश्चन के अंदर प्रूफ करना था, ठीक है। अब एक बार और देखो क्या था हमारा कि मासिस पी और क्यू अलो कर रखे थे एटवुड मशीन के अंदर कि वो रेस्ट से आए किसी डिस्टेंस एक्स में, तो मास थे पी और क्यू हमारे पास, और ये हो गया ये, और हमारा एस भी दे रखा था, वहाँ से हमने एक्सेलरेशन निकाली, फाइनल वेलोसिटी आ गई। दो केस है, दोनों केस का यूज़ करके कुछ भी करके हमें मास निकालना था, इस वजह से हमने एक फॉर्मूला अप्लाई किया जिसमें दो वैल्यू दे रखी थी, तीसरी हमने निकाल ली। सिमिलर जब एम मास रिड्यूस कर लिया तो हमने एक्सेलरेशन निकाल ली और we square की वैल्यू निकाल ली, फिर उनको कंपेयर कर दिया, फिर यहाँ से इसके अंदर ये वैल्यू पुट कर दी और हमारा सोल्व हो गया, सिंपल एम की वैल्यू आ गई, and this is what we have to prove. Okay, तो ये था आपका एग्जाम्पल नंबर फोर्थ। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ना आपका एग्जाम्पल नंबर फाइव, वो सेम ही टाइप का है, ठीक है। तो देखो क्या है कि two particle of mass M one and M two are connected by a light inextensible string. Light inextensible string से टू पार्टिकल हैं जिनका मास, एक का मास तो एम वन है और एक का एम टू है, वो कनेक्ट किए गए हैं, ठीक है। Which passes over a smooth fixed pulley, जहाँ पे जो एम वन है वो ग्रेटर देन एम टू है। If M one greater than M two and M one descend with an acceleration F, show that the mass which must be taken from so that it can ascend with the same acceleration. Uh, क्या बोला इन्होंने कि दो पार्टिकल हैं हमारे पास जिनका मास एक का तो एम वन मास है और एक एम टू मास है, ये तो हमारा केस फर्स्ट हो गया जहाँ पे हम एक्सेलरेशन निकालेंगे। फिर इन्होंने बोला कि सेम एक्सेलरेशन के साथ हम कितना मास उसमें से निकालें कि जो हमारी चीज़ नीचे, मतलब जो हमारी चीज़ डिसेंड हो रही है वो असेंड हो जाए। Two particle of mass M one and M two are connected by a light inextensible string which passes over smooth fixed pulley, ठीक है। अगर M one greater than M two है And M one descends with an acceleration F तो अगर एम वन डिसेंड कर रहा है, अगर एम वन डिसेंड कर रहा है एक्सेलरेशन एफ़ के साथ के साथ तो हमें शो करके दिखाना है कि जो मास है, हम मस्ट बी टेकन जो हमारा मास है वो हमें इतना निकालना पड़ेगा ताकि वो चीज़ हमारी असेंड हो जाए। मतलब वो नीचे की तरफ़ जा रही थी तो हम उसमें से इतना मास निकाल दें कि वो ऊपर की तरफ़ चली जाए सेम एक्सेलरेशन के साथ। सेम एक्सेलरेशन उन्होंने खुद गिवन दे रखा। जो एग्जांपल फोर्थ था, वहाँ पे स्टार्टिंग में मैंने एक्सेलरेशन एफ़ मानी थी, फिर बाद में मैंने एक्सेलरेशन एफ़ वन मानी थी यहाँ पे। जबकि इस क्वेश्चन में क्या बोल दिया इन्होंने कि सेम एक्सेलरेशन लेनी है अलग अलग नहीं लेनी। ठीक है तो दो मास हैं एम वन और एम टू तो यहाँ पे उसके लिए एक्सेलरेशन निकाल लेते हैं तो वो एक्सेलरेशन भी एफ़ है और जब दूसरा केस होगा तो भी एफ़ ही लेनी है। तो फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हमारे क्या जाएगा M one minus M two upon M one plus M two into में जी। अब जो मास है वो हमने रिमूव किया है एम और एम की वैल्यू ही ये आनी चाहिए, हमें प्रूव करना है। तो एम मास हमने रिमूव कर देना है, ठीक है। हम एम वन में से एम मास रिमूव कर देंगे तो एम टू माइनस ऑफ़ हो जाएगा क्योंकि एम टू बड़ा हो जाएगा, ठीक है। उस टाइम पे भी जो एक्सेलरेशन है वो तो एफ़ ही रहेगी, तो वो हमारा क्या हो जाएगा एम टू माइनस ऑफ़ क्या किया है मैंने एम मास रिमूव कर दिया एम वन के अंदर से, तो जो मास हो गया वो कितना हो गया M one minus of M और एक दूसरा मास एम टू था ही। अब इसमें से कुछ माइनस किया है तो ये चीज़ बड़ी हो जाएगी, तो M two minus of M one minus M upon M two plus M one minus M into में जी हो जाएगा। पिछले क्वेश्चन में हमने क्या किया था यहाँ पे इसके अंदर कि और भी कंडीशंस दे रखी थी वेलोसिटी वगैरह की, तो हमने वहाँ से इक्वेशन निकाल ली फिर उसमें पुट करी, बट यहाँ पे ऐसा नहीं है। तो हम मास की वैल्यू कैसे निकालेंगे? एक बार के लिए आप सोचोगे कि ये भी एफ़ की वैल्यू, ये भी एफ़ की वैल्यू इक्वेट कर देते हैं, एम आ जाएगा, ठीक है। लेकिन जब ऐसा करेंगे आप इक्वेट तो फिर जी से जी कैंसिल हो जाएगा, तो जो आपकी एम की टर्म्स हैं, एम का जो आंसर आएगा वो एम वन और एम टू की फॉर्म में आएगा। बट क्वेश्चन में जो प्रूफ करना है वो एम वन एम टू की फॉर्म में होने की बजाय एफ़ और जी की फॉर्म में भी है, तो हम यहाँ पे कंपोनेंट और डिविडेंडो से इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो उस तरीके से आपको वैल्यू निकालनी है। मेन यहीं तक था, बाकी तो आगे सिंपल जो आपकी मैथमेटिक्स है उससे ही सॉल्व करना है। अभी तक क्वेश्चन क्या था वो समझ आना चाहिए, बाकी सिंपल सॉल्व करना है कि दो पार्टिकल दे रखे थे, एक का मास एम वन था, एक का एम टू था, वो कनेक्ट कर रखे थे लाइट इनएक्सटेंसिबल स्ट्रिंग के साथ, जो कि एक स्मूथ पुली के ऊपर से पास होती है। तो एक का M one M two mass था, तो हमने एक्सेलरेशन निकाली। अगर हम हम इतना मास अगर उसमें से निकाल दें तो सेम एक्सेलरेशन के साथ हमारी मोशन होगा इस तरीके से। तो हमने ये मास निकाल लिया और हमें अब प्रूव करके दिखाना है कि जो ये मास एम है उसकी वैल्यू ये होगी जब हमारी सेम एक्सेलरेशन है तब, ठीक है। अब हम इनको सॉल्व करेंगे, इक्वेशंस के नाम दे देते हैं। ये हो गई इक्वेशन फर्स्ट, ये इक्वेशन सेकंड। यहाँ से अगर मैं जी बाई एफ की वैल्यू निकालूँ तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी फ्रॉम फर्स्ट।
ये उधर लेके जाएँगे तो M one plus M two upon M one minus M two equals to G by F ठीक है, ये वाली वैल्यू आ गई। उसके बाद हम क्या करेंगे इसके ऊपर? मैंने बोला था ना कंपोनेंटो और डिविडेंडो अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे हम वही अप्लाई कर रहे हैं। कंपोनेंटो डिविडेंडो का क्या मतलब होता है कि जैसे नीचे वाली चीज़ को ऊपर वाली चीज़ में उतना ही ऐड कर देना और उसमें से उतना ही माइनस कर देना। एक बार के लिए इसमें क्वेश्चन में आपको समझ आ जाएगा कि क्या मतलब होता है उसका। अब आपकी मर्ज़ी होती है, या तो आप माइनस कर लीजिए ऊपर या फिर आप प्लस कर लिए, ऐसा कोई पर्टिकुलर रूल है कि आपको माइनस ही करना है, प्लस ही करना है, लेकिन आपके क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग हम माइनस कर लेते हैं। क्या करना है ध्यान से देखना, इस वाली चीज़ के अंदर ये वाली चीज़ ऊपर माइनस कर देंगे, इस वाली चीज़ के अंदर ये वाली चीज़ नीचे प्लस कर देंगे। क्या मतलब जैसे इसके अंदर ये चीज़ माइनस करो जी माइनस एफ़, जी में नीचे फिर प्लस कर दो एफ़, इसके अंदर माइनस कर दो नीचे वाली चीज़, इसके अंदर ही ऐड कर दो ये वाली चीज़। कई टीचर्स इसको सी डी रूल भी बोलते हैं, कंपोनेंटो एंड डिविडेंडो रूल, ठीक है। कहीं सी डी बोलते हैं आपके टीचर्स और आप कंफ्यूज हो जाओ, तो कंपोनेंटो डिविडेंडो सी डी एक ही बात है। देखो क्या था, क्या किया है, जी बाई एफ ये माइनस करेंगे, जी माइनस एफ सिमिलर ऊपर में से नीचे वाला माइनस करेंगे, मतलब रेशो में सेम होना चाहिए। अगर यहाँ पे ऊपर माइनस किया तो यहाँ पे भी ऊपर माइनस ही करेंगे, नीचे प्लस किया तो नीचे प्लस ही करेंगे, ठीक है। अगर ऊपर इधर प्लस कर देते इधर भी प्लस कर देते, अपनी मर्जी है, कैसे भी करो, प्लस करो माइनस करो, लेकिन दोनों साइड सेम होना चाहिए। तो M one plus M two minus of M one minus M two, M one plus M two plus M one minus M two, similar यहाँ पर G minus F G plus F, ठीक है। ये वाली टर्म आ गई। अब देखो एम वन से एम वन तो कैंसिल हो गया, ये क्या हो गया माइनस माइनस प्लस, तो टू ऑफ एम टू हो जाएगा। अपॉन में सिमिलर यहाँ पे टू ऑफ एम वन हो जाएगा, लेकिन एम टू से एम वन कैंसिल हो जाएगा, तो G minus M F upon G plus F, तो M two upon M one equal to G minus F upon G plus F आ गया। अब हम क्या करेंगे, सिमिलरली सेकंड इक्वेशन से भी वैसे ही निकालेंगे जैसे यहाँ पे निकाला, पहले जी बाई एफ निकाल लो, जैसे पिछले क्वेश्चन में निकाला था, तो ये आ गया जी बाई एफ, तो ये हो गया M two minus of M one minus of M upon M two plus में M one minus of M equals to G by F. उसके बाद कंपोनेंट और डिविडेंड अप्लाई करेंगे तो सिमिलर तरीके से वही हो जाएगा। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये लॉजिक मैं बताऊंगी ऐसा क्यों किया है कि इसके अंदर ऊपर ऐड करेंगे और इसमें माइनस करेंगे, ठीक है। तो पहले इसके अगर यहाँ पे G plus F upon G minus F कर रहे हैं तो इसको ऊपर ऐड कर दो। अब इसको इसके अंदर ऐड करेंगे तो क्या होगा, देखो प्लस और इसमें से इसको माइनस कर देंगे, ठीक है, ये होगा। अब ये वाली टर्म हो गई कैंसिल, ये वाली टर्म होगी cancel, two of M two minus of two into M one minus of M equals to G plus F upon में जी माइनस एफ। अब देखो जब यहाँ पे हम जी बाई एफ की वैल्यू निकालेंगे तो ये वाली टर्म ऊपर जाएगी, ये वाली टर्म नीचे, तो यहाँ पे तो आएगा प्लस और यहाँ पे आएगा माइनस। तो हमने क्या करना था, इसके अंदर से इसमें ऐड करना था, तो आ, हमारी जो टर्म आई थी प्लस में एम टू और माइनस ऑफ, ये तो सिमिलर कैंसिल ही हो गई। अब इसमें जब हम माइनस करेंगे ये वाली टर्म तो माइनस ऑफ एम टू और ये प्लस हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, तो ये वाली टर्म प्लस की आ जाएगी, तो टू से टू कैंसिल, तो M two upon M one minus of M equals to G plus F upon G minus F आ गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, जो ये इक्वेशन वो थर्ड मान लो, फर्स्ट सेकंड हो गई थी, ये इक्वेशन फोर्थ मान लो, हम इनको डिवाइड कर देंगे थर्ड बाय फोर्थ, ठीक है। जब डिवाइड करेंगे तो जो हमारी टर्म है देखो इस तरीके से, जैसे G minus F upon G plus F, अगर डिवाइड करेंगे इस चीज़ को इससे, इधर भी डिवाइड लगा देते पहले, जैसे one M one upon M two upon M one minus M, और इधर डिवाइड करें तो G plus F upon G minus F, ठीक है। अब डिवाइड करते तो ऐसे पलट जाती है ना नीचे वाली चीज़, तो M two upon M one into में M one minus of M upon M two equal to G minus F upon G plus F into G minus F upon G plus F, नीचे वाली चीज़ पलटा दी है बस, और कुछ नहीं किया। एम टू से M two cancel, M one minus M upon M one equals to G minus F का square upon G plus F का स्क्वायर, ठीक है। ये वाली टर्म हो गई। उसके बाद हमें तो क्या करना है, लेकिन एम की वैल्यू निकालें, एम की वैल्यू निकालेंगे तो इसको इसके नीचे अलग से लिख लो, इसको नीचे इसको अलग से लिख लो, तो यहाँ पे वन आ जाएगा minus of M upon M one equals to G minus F का whole square upon G plus F का होल स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, ये वाली टर्म उधर, ये वाली टर्म उधर, तो वन माइनस हो जाएगा ये वाली टर्म, तो हमारा ये आ गया, ठीक है। हमें निकालना है एम, तो एम वन भी उधर लेके जाओ, M one into one minus G minus F का whole square upon G plus F का होल स्क्वायर इक्वल्स टू हमारी एम की वैल्यू आ जाएगी। इसको सॉल्व कर दो अब सिंपल, जैसे जी प्लस एफ का स्क्वायर भी ओपन कर देते हैं, G square plus F square plus two G F minus of G square plus F square minus of two G F upon G plus F का whole square equals to M, G square से एफ ये कैंसिल हो जाएंगे, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो four G F M one upon G plus F का whole square equals to M आ गया, ठीक है। तो ये तो हो गया सोल्व। अब मतलब नॉर्मली सॉल्व किया। अब बीच में मैंने आपको बताया था कि मैं आपको बाद में बताऊंगी कि मैंने यहाँ पे G minus F upon G plus F क्यों किया, यहाँ पे G plus F upon G minus F क्यों किया, क्योंकि मतलब हमने ये ऐसे क्यों लगाया, आपकी मर्जी है, ठीक है, किसी तरीके से लगा लो, लेकिन ये ऐसे लगाना कि यहाँ पे माइनस कर रहे हो तो यहाँ नीचे माइनस करना, क्योंकि जब डिवाइड करते हमें है ना इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो स्क्वायर बनाना है, ठीक है, स्क्वायर बनाना है। अगर स्क्वायर बनाना है ना तो इस तरीके से ही करेंगे कि डिवाइड करें तो वो पलट के उसका स्क्वायर बने, ना कि वो चीज़ कैंसिल हो जाए, ठीक है।
तो इस तरीके से हमने ऐसा इसलिए किया क्योंकि अगर आप यहाँ पे ऐसे करते तो ये तो कैंसिल हो जाता, कैंसिल हो जाता स्क्वायर नहीं बनता, स्क्वायर नहीं बनता तो हमें जो प्रूफ करना वो होता ही नहीं। तो ये लॉजिक था इसका, इसके पीछे ऐसा करने का, क्योंकि ये फिर हमारे कैंसिल नहीं होते, इस वजह से हमने ऐसा कर दिया, ठीक है। उसके बाद हमारे है नेक्स्ट एग्जाम्पल, देखो एग्जाम्पल सिक्स्थ कि a mass of four K G is drawn across a rough horizontal table. Rough है इसका मतलब फ्रिक्शन अप्लाई होगा, फ्रिक्शन अप्लाई होगा तो जो मैंने lecture टू के अंदर आर्टिकल कराया था सेकंड नंबर पे, वो वाले आर्टिकल का फॉर्मूला यूज़ होगा, क्योंकि रफ बोल दिया मतलब फ्रिक्शन आएगा, रफ की वजह से फ्रिक्शन वाले आर्टिकल का फॉर्मूला यूज़ होगा। एक मास दे रखा है फोर के जी का, drawn across a rough horizontal table by means of a string passes over smooth pulley fixed at one edge of the table and supports a mass of two K G. एक मास टू के जी दे रखा है दूसरे एंड पे। If the coefficient of friction mu की वैल्यू दे दी फाइव बाई सिक्सटीन, एक मास फोर के जी का है, एक मास टू के जी का है, find the acceleration of the masses, तो एक्सेलरेशन निकालनी है, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमारा फॉर्मूला लगेगा वो लगेगा M one minus of mu of M two upon में M one plus M two. यहाँ पे ये बात थी हमारे आर्टिकल के अंदर भी और यहाँ पे भी कि जो हमारा एम वन मास है, देखो कौन सा है कि जो mass four K G is drawn across a rough horizontal table, जो फोर के जी का मास है ना वो हमारा टेबल के यहाँ पे है, और जो दूसरे एंड पे जो इस तरीके से ये वाला है टू के जी वाला, ये वाला फोर के जी वाला। तो जो आर्टिकल होता था ना वो हम ऐसे करते थे, इसमें से इसको माइनस और यहाँ पे म्यू होता था इस वाले के अंदर। तो इन इसमें जो हॉरिजॉन्टल टेबल वाले क्वेश्चन उसमें ऐसे ही देखना है आपको कि कौन सा तो टेबल पे रखा है, कौन सा नीचे की तरफ है, ठीक है। तो ये तो जो हमारा है वो तो हो गया क्या, तो हमारा ये हो गया एम वन और एक हो गया एम टू। तो एम वन हमारा ये हुआ है और ये हुआ है हमारा एम टू। तो देख लो अब तो वैल्यू क्या हुई, जैसे two minus of five by sixteen into M two की वैल्यू हुई यहाँ पे four upon two plus four, तो फोर फोर जा sixteen, two minus of five by four upon six, इसको सॉल्व करोगे तो वन बाई एट आ जाएगा आपका। और क्योंकि एक्सेलरेशन है तो ये साथ में जी भी होता है फॉर्मूले के अंदर, और ये एक्सेलरेशन है तो इसका फॉर्मूला क्या आएगा, आ, मतलब unit metre per second square. Units मत भूलना, नंबर कट जाएंगे डायनामिक्स में, सीधा हाफ मार्क्स आपका इस वजह से भी कट सकता है अगर आपने यूनिट्स नहीं लगाई हैं तो। यूनिट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन तो सिर्फ यही था, कंपलसरी क्वेश्चन के लिए आ सकता है ये रफ हॉरिजॉन्टल टेबल वाला, बाकी मतलब कंपलसरी क्वेश्चन के लिए तो ये इंपॉर्टेंट भी है, तो अच्छे से कर लेना, ठीक है। उसके बाद हमारे जो दो एग्जाम्पल है, एक तो है सेवन्थ एग्जाम्पल और एक एट्थ, बिल्कुल सेम डिटो कॉपी है एक दूसरे के। तो एक एग्जाम्पल अभी हम कर लेते हैं, फिर दूसरा हम बुक से रीड कर लेंगे, ठीक है।
देखो बहुत ईजी एग्जांपल है कि बोल रखा है block B on a smooth table, एक स्मूथ टेबल है ये हमारे पास, ब्लॉक बी उसके ऊपर रखा है, is tied to a block A and C, और वो टाई किया गया है ए ब्लॉक और सी ब्लॉक के साथ बाय अ स्ट्रिंग, एक स्ट्रिंग से जो कि पास करती है over a frictionless pulley on the opposite edges. ये टेबल है उसके अपोजिट एजेस ये हो गए of the table as shown, जैसा कि दिखाया गया है कि एक ब्लॉक बी है पुली के ऊपर से गए हुए एक स्ट्रिंग के साथ ए ब्लॉक और सी ब्लॉक के साथ कनेक्टेड है। A B C weight, A B C का वेट है एट के जी, ट्वेंटी के जी एंड ट्वेंटी के जी रिस्पेक्टिवली, मतलब ए का भी, ए का तो एट वेट है और बी और सी दोनों का ट्वेंटी के जी वेट है। And the system is set in the motion, find the acceleration. हमें क्या निकालना है यहाँ पे, एक्सेलरेशन निकालनी है, ठीक है। अब एक स्ट्रिंग इधर लगा रखी है, एक स्ट्रिंग इधर लगा रखी है, तो एक में टेंशन टी वन होगी, एक में टेंशन टी टू होगी। तो यहाँ पे तो हमने मान ली टेंशन टी वन है और यहाँ पे हमने मान ली टेंशन टी टू है, ठीक है। इस तरीके से मान ली अगर ये इस तरीके से तो यहाँ पे भी टी वन और यहाँ पे टी टू, क्योंकि तभी तो बैलेंस होगा ना, तो इस तरीके से हो गया। अब जो इसका वेट है वो कितना दे रखा है, ट्वेंटी के जी। तो वेट अगर ट्वेंटी के जी है तो फोर्स होता है जैसे हमारा मास इंटू एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होगी तो ट्वेंटी ऑफ जी आ जाएगा यहाँ पे, क्योंकि मास ट्वेंटी है और जी ड्यू टू ग्रेविटी। और यहाँ पे हो जाएगा वही एट जी, और बी का भी ट्वेंटी जी दे रखा है तो ट्वेंटी जी, क्योंकि यहाँ पे तो ये टी वन टी टू हो गई। यहाँ पे क्या होती है हमारी रिएक्शन जो कि किसके इक्वल होती है, आर के। तो ये हो गया हमारा इस तरीके से। अब जो इसके एक्स, जो हमारी एक्सेलरेशन होगी वो इस तरह, इस तरफ होगी, ठीक है। अब जो इसकी एक्सेलरेशन होगी ऐसे होगी और जो इसकी एक्सेलरेशन वो ऐसे होगी। देखो ऐसा क्यों हुआ है, क्योंकि इन दोनों में से वेट किसका ज़्यादा है, ट्वेंटी ज़्यादा है, ठीक है। अगर ट्वेंटी ज़्यादा तो जो ये चीज़ वो नीचे ज़्यादा आएगी, ठीक है, तो इसका मोशन ऐसे होगा। अगर ये चीज़ नीचे ऐसे आए तो बी ब्लॉक इधर खिसकेगा, इधर साइड, तो इसका मोशन ऐसे होगा। और ये अगर ऐसे खिसक रहे हैं, नीचे नीचे आ रहे हैं, तो ये चीज़ ऊपर जाएगी, तो इसका मोशन ऊपर की तरफ होगा। यही आपकी बुक में भी लिख रखा है कि जो सी ब्लॉक है ना वो ज़्यादा है ब्लॉक ए से, इस वजह से जो सी ब्लॉक है वो डिसेंड होगा, नीचे की तरफ होगा, और जो ए ब्लॉक है वो असेंड होगा, ऊपर की तरफ जाएगा, और जो बी ब्लॉक है वो हॉरिजॉन्टली राइट साइड की तरफ मूव करेगा। ऐसा इस वजह से हुआ क्योंकि इसका वेट ज़्यादा है, तो ये ऑब्वियस सी बात है, कोई हैवी चीज़ है तो वो नीचे ज़्यादा जाएगी ना, उस वजह से ये वाली चीज़ इधर आएगी और ये वाली चीज़ ऊपर की तरफ जाएगी, क्योंकि ये सारे कनेक्टेड है ना, इस वजह से, ठीक है। अब हमें कुछ ये सारी वर्डिंग आप जैसे बुक में लिख रखी है वैसे लिख लेना, ठीक है। उसके बाद देखो अब हम निकालेंगे equation of motion. Equation of motion हमारी किस तरीके से निकलेगी, बिल्कुल ईजी है तो हमें आता ही है किस तरीके से। यहाँ पे मोशन ऊपर की तरफ था तो T one minus of eight G equals to हो जाएगा हमारा क्या होता है mass into acceleration, acceleration F है लेकिन मास कितना एट, तो एट एफ हो जाएगी इक्वेशन फर्स्ट। सेकेंड इक्वेशन क्या होगी, क्योंकि इधर जा रहा है तो T two minus T one equals to होगा ट्वेंटी ऑफ एफ।
यहाँ पे आ रहे हैं नीचे तो twenty of G minus of T two equals to हो जाएगा ट्वेंटी ऑफ एफ। तो यहाँ पे हमारे पास कितनी इक्वेशन आ गई, तीन इक्वेशन आ गई। यहाँ से हमें एफ निकालें, ये तीनों इक्वेशन हम नेक्स्ट पेज पे लिख लेंगे। एक बार और समझा देती हूँ किस तरीके से है, क्योंकि मोशन ऊपर है तो ऊपर वाली चीज़ में से नीचे वाली चीज़ माइनस, इधर है तो इसमें से ये माइनस, नीचे है तो इसमें से ये माइनस, और इक्वल टू में मास इंटू एक्सेलरेशन, क्योंकि ये सारे फोर्स ही तो हैं। टेंशन क्या होती है, अपोजिंग फोर्स ही होती है, तो ये फोर्स है तो फोर्स क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन, तो eight into F, twenty into F और ट्वेंटी इंटू एफ। अब ये तीनों इक्वेशन लिख लेते हैं और एफ की वैल्यू निकाल लेते हैं। देखो ये इक्वेशन आ गई थी, अब हम क्या करेंगे, इन तीनों को ऐड कर देंगे। ऐड कर दो, T one minus of eight G plus T two minus of T one plus में twenty G minus of T two equal to twenty twenty forty, forty plus eight forty eight of F. ठीक है, ये वाली वैल्यू आ गई इस तरीके से। अब देखो टी वन से T one cancel, T two से T two cancel, twenty minus eight twelve G equals to forty eight of F. तो हमें निकालनी एक्सेलरेशन, तो twelve G upon forty eight, तो ये वाली वैल्यू आ गई हमारे जैसे फोर जा, जी की value nine point eight upon four, ये हो गया टू पॉइंट फोर अप्रोक्सीमेट आ गई ये वैल्यू। और क्योंकि ये क्या एक्सेलरेशन तो मीटर पर सेकंड स्क्वायर होगी, तो ये हो गई हमारे एक्सेलरेशन की वैल्यू और हो गया हमारा एग्जाम्पल नंबर सेवेंथ। ठीक है, अब जो एग्जाम्पल नंबर एट था वो बिल्कुल सेम है। देखो, a string passes across a smooth table at right angle to two opposing edges. एक स्ट्रिंग पास करिए अक्रॉस स्मूथ टेबल, एक स्मूथ टेबल है, एक स्ट्रिंग पास करिए across it, has attach to its end two masses, एक एम वन मास एक M two mass, which hangs vertically, जो कि वर्टिकली हैंग करे गए हैं। A particle of mass M is also attach to the portion of string which is on the table. एक पार्टिकल है जो कि अटैच किया गया जिसका मास एम है वो टेबल के ऊपर है, दो तो नीचे की तरफ लटक रहे हैं एक टेबल के ऊपर जिसका मास एम है, जो नीचे लटक रहे हैं उसका मास एम वन और एम टू है, तो नीचे एम जी आ गया, यहाँ पे एम वन जी आ गया, यहाँ पे एम टू जी आ गया। ठीक है, show that the acceleration of the system, जो एक्सेलरेशन है वो सिस्टम की होगी, find the tension of the string on either side of the M. और टेंशन भी निकालनी है, जो एक्सेलरेशन ये तो निकालेंगे, और, और ये भी बोल देगी जो टेंशन है ना दोनों साइड में टी वन टी टू हम जो लेंगे वो वैल्यू भी निकालनी है। अब इस तरीके से जैसे पिछले क्वेश्चन में किया था वैसे ही ये होगा। तो यहाँ पे टेंशन टी टू ले ली, यहाँ पे टेंशन टी वन ले ली, ठीक है, इस तरीके से। तो यहाँ पे अपोजिंग में टी वन हो गया, अपोजिंग में टी टू हो गया, सिमिलर, ठीक है, बिल्कुल जैसे ऊपर किया था। तो इक्वेशन हमने यहाँ पे क्या मानी है, अपनी मर्जी से ले लिया है। फिर एक चीज़ कि जो हमारा मोशन है ना वो इस तरीके से होगा कि मतलब एम टू हमने ज़्यादा ले लिया, अगर एम वन ज़्यादा ले लेते तो फिर अपोजिट ऐसे ऐसे हो जाता, ठीक है। तो इक्वेशन अब देखो कैसे बनेगी, M two of G minus of T two equal to M two of F, T two minus T one equal to हमारा हो जाएगा यहाँ पे एम एफ।
एम वन अच्छा ऊपर की तरफ जा रहा है तो T one minus of M one G equals to M one F. तो ये इक्वेशन आ गई, इन तीनों को हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे और यहाँ से एफ की वैल्यू आ जाएगी। अब जो एफ की वैल्यू आई है वो इसके अंदर भी पुट कर देंगे, इसके अंदर भी पुट कर देंगे, तो यहाँ से टी वन की वैल्यू आ जाएगी और टी टू की वैल्यू आ जाएगी, क्योंकि इन्होंने क्वेश्चन में ये बोल रखा था कि टेंशन भी बताओ तो टेंशन भी बता देंगे, ठीक है। तो ये थी आपके एक्सरसाइज 5.3 के example. Thank you guys for watching my video. Please do like and subscribe to my channel. Thank you so much.